नमस्कार दोस्तों, वेलकम एंड वेलकम बैक टू माई चैनल और कैसे हो आप सब, I hope आप सब ठीक ठाक होंगे और बहुत खुश होंगे, आज मैं आपके लिए लेकर आई हूँ, बहुत ही डिलीशियस और यम्मी टेस्टी रेसिपी जिसका नाम है चिकन कटलेट, यह बनाना बहुत ही आसान है, जिसके लिए हमने आधा किलो बोनलेस चिकन लेकर उसको मिक्सी में पीस लिया है, इसमें हम डालेंगे स्वादा नुसार नमक, एक चम्मच, काली मिर्च पाउडर, आधा चम्मच, गरम मसाला, आधा चम्मच, लाल मिर्च पाउडर, एक चम्मच, चम्मच तेल, अब डालेंगे दो चम्मच ब्रैड क्रम्ब, अब इसको अच्छे से मिक्स कर लेंगे, अब हम आधा कटोरी मैदा लेकर उसका पतला घोल बना लेते हैं, इसमें पानी डाल कर घोल लीजिए, इसमें भी थोड़ा सा नमक डाल दो, मैदे का घोल बन चुका है, चौप पे थोड़ा सा तेल लगा लेते हैं, अब चिकन मिक्स चको चौप पे फैला दे, अब इसको चकोर पीसेज में काट लीजिए, एक फ्राइंग पैन में तेल गर्म होने के लिए रख दीजिए, जो हमने मैदे का घोल रखा था, इसको घोल में अच्छे से डिप कर ले, अब इसको ब्रैट क्रम्प में रोल करें, फिर से इसको मैदे के घोल में डिप कर ले, फिर से इसको ब्रैट क्रम्प में रोल कर ले, अब इसको गर्म तेल में डिप फ्राइ कर ले, अगर आपको मेरी विडियो अच्छी लगी हो, तो अच्छे अच्छे कमेंट करके बताना, और विडियो को फ्रेंज और फैमिली में शेयर कर देना, ऐसी और विडियो देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, और बेल आइकन को क्लिक करना मत भूलना, ताकि आपको हर विडियो की नोटिफिकेशन मिलती रहे, चलिए फिर मिलते हैं अगली विडियो में, तब तक के लिए बाई बाई अपको हाँ, अपको हाँ, तुछ लिए।, अपको हाँ,